इज़राइल पर अगले 48 घंटे में मिसाइल अटैक हो सकता है। यमन के हूती विद्रोहियों ने रविवार की सुबह इसका टेस्ट किया, जिसके बाद कहा जा रहा है अगला एक हफ्ता इज़राइल के लिए बहुत मुश्किल भरा होने वाला है। दरअसल टेस्ट के दौरान यमन के हूती विद्रोहियों को यह पता चल गया कि इज़राइल का मिसाइल डिफेंस सिस्टम उनकी मिसाइल को ट्रैक कर पाने में फेल रहा है।
मिसाइल लॉन्च होती है और बढ़ जाती है इज़राइल की तरफ। और फिर इज़राइल से आए वीडियो देखिए। इन तस्वीरों में इज़राइल का खौफ है, इज़राइल डरा हुआ है। ये सायरन की आवाज नहीं, लग रहा है कि इज़राइल में जैसे कोई चिल्ला रहा हो, बचाओ बचाओ। क्योंकि इज़राइल पर हुआ है एक ऐसा हमला जिसने इज़राइल की तमाम सुरक्षा की गारंटी को फेल साबित कर दिया है। इज़राइल की फौलादी दीवार में क्रैक आ चुके हैं। इज़राइल की मिसाइल रोकने वाली ताकत पूरी तरह ढह चुकी है और इस वक्त सबसे ज्यादा टेंशन में अगर कोई है तो वो है इज़राइल के प्रधानमंत्री बेंयामिन Netanyahu. क्योंकि यमन से हुए हमले पर इज़राइल का मिसाइल डिफेंस 100% फेल हो गया। इज़राइल को बचाने वाला अमेरिका इस हमले को नहीं रोक पाया। इससे पहले इज़राइल की तरफ जाने वाले ड्रोन और मिसाइलों को गिराने वाले 3 अरब देश सऊदी अरब, जॉर्डन और मिस्र भी पूरी तरह फेल हो गए। इज़राइल पर यमन की तरफ से हुए मिसाइल हमले के बाद की तस्वीरें देखिए। रविवार तड़के 6:30 बजे इज़राइल में सायरन बजने लगे और फिर सड़कों और हाईवे पर यह हाल देखा गया। लोग बचने के लिए ऐसे छुप रहे थे। तेल अवीव से लेकर मोदीन शहर, ये 40 किलोमीटर का दायरा ऐसा था जहां इज़राइल के मिसाइल डिफेंस सिस्टम ने इंपैक्ट पॉइंट का अंदाजा लगाया। इंपैक्ट पॉइंट यानी वो जगह जहां मिसाइल गिरने की संभावना थी। और फिर मिसाइल गिरी कफार डैनियल में। ये जगह इज़राइल के बेन गुरियन इंटरनेशनल एयरपोर्ट से 10 किलोमीटर दूर है।
نفذت القوة الصاروخية في القوات المسلحة اليمنية بعون الله تعالى عملية عسكرية نوعية استهدفت من خلالها هدفا عسكريا للعدو الإسرائيلي في منطقة يافا في فلسطين المحتلة، وقد نفذت العملية.
यमन के हूती विद्रोहियों का दावा है कि मिसाइल ने 2040 किलोमीटर का सफर 11 मिनट 30 सेकंड में पूरा किया। ये एक हाइपरसोनिक बैलिस्टिक मिसाइल थी, यानी इसकी रफ्तार थी एक सेकंड में 3 किलोमीटर। यमन से लॉन्च होने के बाद ये ऐसी ट्रेजेक्टरी में इसराइल की तरफ बढ़ी तो लाल सागर के ऊपर से जाकर अपने टारगेट तक पहुंची। यमन से लॉन्च होने के बाद ये ऐसी ट्रेजेक्टरी में इसराइल की तरफ बढ़ी तो लाल सागर के ऊपर से जाकर अपने टारगेट तक पहुंची। इस दौरान लाल सागर में अमेरिकी जंगी जहाज के एंटी मिसाइल सिस्टम इसे नहीं रोक पाए। सऊदी अरब और मिस्र भी देखते रह गए और आखिर में जॉर्डन के अलावा इजराइल भी इस मिसाइल को रोकने में नाकाम साबित हुआ।
אנחנו במערכה רב-זירתית מול ציר הרשע של איראן שחותר להשמדתנו. הבוקר החות'ים שיגרו טיל קרקע-קרקע מתימן לשטחנו. הם כבר היו צריכים לדעת שאנחנו גובים מחיר כבד על כל ניסיון לפגוע בנו. מי שזקוק לתזכורת בעניין זה מוזמן לבקר בנמל חודיידה. כל מי שתוקף אותנו לא יחמוק מנחת זרוענו.
इजराइल अब मिसाइल के टुकड़े तलाश रहा है, लेकिन जो होना था वो हो चुका है। वही मिसाइल जिसे वो ट्रैक तो कर पाया लेकिन मार नहीं पाया। ये इजराइल के लिए बड़ी शर्मिंदगी वाली बात है। यमन की मिसाइल के कुछ टुकड़े रेलवे स्टेशन के एस्केलेटर पर भी मिले थे। तब यहां कोई नहीं था, इसलिए घायल कोई नहीं हुआ, लेकिन होता तो क्या होता। इसीलिए कहा जा रहा है कि इजराइल को अब अपने एयर डिफेंस की मरम्मत करने की जरूरत है, क्योंकि वो यमन के हमले में पूरी तरह एक्सपोज हो गया है। रिपोर्ट है कि इजराइल ने यमन की बैलिस्टिक मिसाइल को रोकने के लिए 20 एयर डिफेंस मिसाइल दागी। आसमान में धुएं की ये सफेद लकीरें इजराइल की नाकामी साबित कर रही हैं। इजराइल के सिक्योरिटी एक्सपर्ट योसी मेलमन ने कहा है कि यमन की मिसाइल ने इजराइल के पूरे एयर डिफेंस को भेद डाला। इस हमले में इजराइल का arrow missile defence system fail हो गया। इस हमले में इजराइल का डेविड स्लिंग सिस्टम फेल हो गया। इस हमले में इजराइल का वर्ल्ड फेमस iron dome भी फेल साबित हुआ है। इजराइल ने जिस दीवार को अपनी सबसे बड़ी ताकत बनाया, जो दीवार उसने अपने आसमान के चारों तरफ तैयार की थी, उसे यमन की एक मिसाइल ने चकनाचूर कर दिया है। यमन का दावा है कि उसने ऐसी जगह को टारगेट बनाया जिसकी वजह से करीब 25 लाख इजरायली लोगों को शेल्टर में फौरन भागने की जरूरत पड़ी।
إن هذه العملية تأتي في إطار المرحلة الخامسة، وجاءت تتويجا لجهود أبطال القوة الصاروخية الذين بذلوا جهودا جبارة في تطوير التقنية الصاروخية حتى تستجيب لمتطلبات المعركة وتحدياتها مع العدو الصهيوني وتنجح في الوصول إلى أهدافها.
ऐसे कई मिसाइल हैं जिन्हें यमन के हूती विद्रोही अपनी परेड में दिखाते रहे हैं। इन सभी पर iran की छाप लगी हुई है। इस बात से तो iran भी इनकार नहीं करता, चाहे वो बैलिस्टिक मिसाइल हो, क्रूज मिसाइल हो या फिर ड्रोन।
हूती विद्रोहियों के पास बहुत से ऐसे हथियार हैं जो उसे iran के जरिए ही मिले हैं। यमन के हूती विद्रोहियों को iran का समर्थन इज़राइल का दूसरा बड़ा खौफ है। इज़राइल का डर इस हमले से और ज्यादा बढ़ गया है। इन हथियारों के साथ यमन के हूती विद्रोहियों की सबसे बड़ी डिमांड है कि वे इज़राइल gaza पर बमबारी बंद करें। जब तक ऐसा नहीं होगा वो इज़राइल पर हमले करते रहेगा। पश्चिम एशिया की रिपोर्ट्स बताती हैं कि 7 अक्टूबर 2023 के बाद से यमन के हूती अब तक इज़राइल के 80 जहाजों को टारगेट कर चुके हैं। यमन के हमले ने युद्ध के दायरे को 10 गुना बढ़ा दिया है। पश्चिम एशिया से अमेरिका की जमीन तक इस हमले की धमक सुनाई दे रही है। सबसे बड़े खतरे की घंटी अब संयुक्त राष्ट्र में भी लगातार बज रही है।
To Gaza as the war continues to inflict unspeakable suffering on hundreds of thousands and has extended its destabilizing effects across the broader region. These destabilizing effects, Mr. President, have also affected Yemen negatively. Ansar Allah has continued attacks on vessels in the Red Sea, threatening regional stability and international maritime security.
Israel के प्रधानमंत्री बेन्यामिन Netanyahu की बेचैनी बहुत ज्यादा बढ़ गई है। इज़राइल में यमन की तरफ से हमलों के बीच Netanyahu को अब अपने तेल के कुओं की चिंता सता रही है, क्योंकि यहां पर हमला रोकना आसान नहीं होगा। डर है कि यमन के हूती अब इज़राइल के तेल के कुओं और गैस फील्ड पर हमले की तैयारी कर रहे हैं। भूमध्य सागर में इज़राइल के कई तेल और गैस के भंडार हैं और यहां उसके ऑयल रिग्स पर ड्रोन अटैक किया जा सकता है। यही यमन की ड्रोन फोर्स का नया टारगेट बन सकते हैं। इन पर हमलों को रोक पाना इज़राइल के लिए आसान नहीं होगा। ऑयल रिग्स पर हमले का मतलब है कि इज़राइल की एनर्जी इंडस्ट्री की तबाही। भूमध्य सागर में इज़राइल की तमार, लेवियथन और करीश गैस फील्ड है। यहाँ इज़राइल हर साल 21 अरब क्यूबिक मीटर गैस का उत्पादन करता है। इस गैस फील्ड से मिस्र और जॉर्डन को भी गैस की सप्लाई की जाती है। 19 जुलाई को जब तेल अवीव में आधी रात 3 बजे हमला हुआ था, तब धमाका बहुत बड़ा था। किसी को समझ नहीं आया कि आखिर हुआ क्या। सड़कों पर लोग बदहवास हालत में नजर आए। इस हमले में एक व्यक्ति की मौत हुई थी, जबकि 10 लोग जख्मी हुए थे। तेल अवीव में अफरा तफरी मच गई। ड्रोन से हुए इस धमाके ने इज़राइल को बुरी तरह हिला कर रख दिया। लोग सड़कों पर निकल आए, सायरन बजने लगे। आखिर इज़राइल की राजधानी में दुश्मन का याफा नाम का ड्रोन कैसे घुस गया? कैसे इज़राइल का सबसे मजबूत किला आग के शोलों से चकनाचूर हो गया? याफा ड्रोन के बारे में कहा जा रहा है कि ये iran से मिले ड्रोन की नकल है। इसका असली नाम समद 3 है। इस ड्रोन की रेंज 2000 किलोमीटर है। अब इस ड्रोन का रूट देखिए जिसने इज़राइल को चौंका दिया। ये ड्रोन लाल सागर के ऊपर से होते हुए स्वेज नहर के ऊपर से गुजरा। नीचे अमेरिका के बड़े बड़े वॉरशिप देखते रह गए। कोई इस ड्रोन को ट्रैक नहीं कर पाया। इसके बाद ये ड्रोन भूमध्य सागर की तरफ से इज़राइल में घुसा। इज़राइल के बड़े बड़े रडार इस ड्रोन को नहीं ट्रैक कर पाए और फिर तेल अवीव में इस ड्रोन ने अपने टारगेट पर बड़ा धमाका किया।
2000 किलोमीटर की रेंज वाले ड्रोन का मतलब है कि यमन के हूती विद्रोही इजराइल को आसानी से निशाना बना सकते हैं, चाहे वो उसके शहरी इलाके हों, चाहे वो उसके ऑयल रिग्स हों या फिर इजराइल के बंदरगाह। इजराइल पर hamas के हमले के 11 महीने पूरे हो चुके हैं। gaza पर इजराइल के ऑपरेशन के भी 11 महीने पूरे हो गए हैं। 11 महीनों की तबाही का दौर ऐसा चला है कि युद्ध का एपिसेंटर अब gaza से निकलकर इजराइल और लेबनान बॉर्डर के साथ साथ यमन और लाल सागर में पहुंच गया है।
מי שזקוק לתזכורת בעניין זה, מוזמן לבקר בנמל חודיידה. כל מי שתוקף אותנו לא יחמוק מנחת זרוענו. החמאס כבר לומד זאת בפעולתנו הנחושה שתביא להשמדתו ולשחרור כל חטופינו.
Netanyahu हूती विद्रोहियों को जिस हुदैदा पोर्ट पर हमले की याद दिला रहे हैं, उसकी तस्वीरें देख लीजिए। 20 जुलाई को यही वो हमला था जब इजराइल के फाइटर जेट्स ने यमन के तेल डिपो पर बम गिराए थे और फिर लगा कि जैसे पूरा हुदैदा बंदरगाह जलने लगा। यमन को भी पता लग गया है कि हूती विद्रोहियों के हमले के बाद जिस तरह से इजराइल ने अटैक किया है, उससे युद्ध gaza के खंडरों से निकलकर अब उसकी जमीन पर पहुंच गया है।
على العدو الإسرائيلي أن يتوقع المزيد من الضربات والعمليات النوعية القادمة، ونحن على أعتاب الذكرى الأولى لعملية 7 من أكتوبر المباركة، منها الرد على عدوانه الإجرامي على مدينة الحديدة ومواصلة عمليات الإسناد للشعب الفلسطيني المظلوم.
इसमें कोई शक नहीं है कि यमन का गुस्सा सातवें आसमान पर है और यमन की पब्लिक इस गुस्से का इजहार भी कर रही है। gaza को लेकर फैले आक्रोश में अब यमन सीधा इजराइल के खिलाफ युद्ध शुरू कर चुका है। इससे पहले हूती विद्रोहियों ने इजराइल पर ड्रोन और क्रूज मिसाइल से कई हमले किए, लेकिन 15 सितंबर का हमला ज्यादा खतरनाक है। इसमें यमन की बैलिस्टिक मिसाइल ने इजराइल के एयर डिफेंस को चीर डाला है और अब इजराइल महसूस कर रहा है कि उसकी सबसे बड़ी ताकत खत्म होती जा रही है। इजराइल के एयर और मिसाइल डिफेंस नेटवर्क नाकाम साबित हो रहे हैं। खतरा अब इजराइल के तेल के कुओं पर मंडराने लगा है।